स्वागत है आपका हमारे YouTube platform Rudra civil services में। पहले लेक्चर में हमने बाल विकास और बाल मनोविज्ञान में विकास, मनोविज्ञान और अभिवृद्धि की अवधारणाओं को समझा था। आइए अब यहाँ इस लेक्चर में शिक्षा मनोविज्ञान को समझते हैं। तो सबसे पहले ये शिक्षा यानी एजुकेशन ये क्या है? तो शिक्षा का कार्य बालक के व्यक्तित्व का स्वाभाविक एवं संतुलित विकास करना है। ये आप समझ ही रहे होंगे। शिक्षा, शिक्ष और इसके बाद अप्रत्यय जुड़ा हुआ है इसमें, प्रत्यय जो कि किसी भी शब्द के आखिर में लगता है, जबकि उपसर्ग शब्द के पहले लगता है। तो शिक्ष का मतलब है सीखना या सिखाना। तो इस तरह से होगा शिक्षा यानी सीखने व सिखाने की कला। तो एजुकेशन यानी जो अंग्रेजी शब्द है एजुकेशन कहिए या एजुकेशन कहिए, तो ये लैटिन भाषा के एजुकेटम शब्द से विकसित हुआ है। एडुकेटम क्या है? तो ये लैटिन भाषा का शब्द है जो कि ई, ई यानी अंदर से और ड्यूको यानी आगे बढ़ना, तो इन दो शब्दों से मिलकर ये बना हुआ है। वास्तव में शिक्षा मानव व्यवहार का परिशोधन है, यानी education is the modification of behaviour. यानी शिक्षा से मनुष्य क्या होता है? सभ्य बनता है, व्यवहार कुशल बनता है, व्यवहार करने की कला आती है। आगे देखते हैं कि बालक की शिक्षा माँ की गोद से ही आरंभ हो जाती है, प्रश्न पूछा जाता है। बालक की प्रथम पाठशाला भी कौन है? घर है। तो शिक्षण प्रक्रिया यानी लर्निंग जो प्रोसेस है उसमें भाग लेने वाले शिक्षक व विद्यार्थी होते हैं। ये प्रश्न भी आप देख लीजिएगा, प्रीवियस ईयर में पूछा गया है कि शिक्षा प्रक्रिया में सक्रिय रूप से कौन भाग लेते हैं, तो शिक्षक और विद्यार्थी दोनों भाग लेते हैं। इसके बाद है शिक्षा मनोविज्ञान यानी एजुकेशनल साइकोलॉजी। तो ये है क्या? तो शिक्षा और मनोविज्ञान दोनों का संबंध व्यवहार से है यानी बिहेवियर से है, अतः शिक्षा और मनोविज्ञान में घनिष्ठ संबंध का होना आवश्यक है। मनोविज्ञान क्या है, इसकी पूरी भूमिका मैंने पहले लेक्चर में बताई है। आई बटन में आपको लेक्चर दिख रहा होगा, वहां से आप वो वीडियो देख सकते हैं अगर आप तक अब तक आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो। तो उपनिषद, उपनिषद जो कि वैदिक साहित्य माना जाता है, तो उपनिषद वैदिक साहित्य का अंतिम भाग है जिसका विषय दर्शन है। आपने पहले पढ़ा था कि मनोविज्ञान सबसे पहले दर्शन शास्त्र का ही विषय था और दर्शन का विषय क्या है? तत्व मीमांसा। तत्व मीमांसा यानी ईश्वर, ईश्वर कहिए आत्मा कहिए एक बात है, तो ईश्वर, जीव और जगत ये तीनों सम्मिलित रूप से तत्व मीमांसा कहलाते हैं। इन्हीं तीनों से मिलकर ये प्रकृति का निर्माण हुआ है। तो उपनिषद यानी उपधन निधन शद यानी समीप, निष्ठापूर्वक और बैठना। तो ये पूछा जाता है, ये महत्वपूर्ण है, ध्यान रखिएगा कि आत्मरूपी रहस्यानुभूति विद्या को जानने के लिए गुरु के समीप श्रद्धापूर्वक बैठना ही उपनिषद है। इसी तरीके से हिंदी में पूछा जाता है अंतेवासी। तो अंतेवासी क्या है कि गुरु के समीप रहना, जो गुरु के समीप रहकर अध्ययन करता है उसे क्या कहते हैं? अंतेवासी। तो ध्यान रखिएगा ये। तो उपनिषदों की अवधारणा जो है वो बड़ी डीप है, दर्शन से संबंधित है, उपनिषद दर्शन की विषय वस्तु है। यहाँ देखते हैं कि प्राचीन काल में शिक्षा दो भागों में विभाजित थी। कौन-कौन? एक तो वैदिक शिक्षा जो उपनयन संस्कार से प्रारंभ होती थी। माना जाता था जब बालक आठ वर्ष का हो जाता था तो उसकी वैदिक शिक्षा आरंभ होती थी। ऋग्वेद में स्त्री और पुरुष दोनों के लिए ही उपनयन संस्कार बताया गया है, लेकिन जैसे जैसे उत्तर वैदिक काल आया उसमें स्त्रियों से यानी लड़कियों की जो उपनयन संस्कार के पूर्वक जो शिक्षा दी जाती थी वो उनसे छीन ली गई। इस तरीके से उपनयन संस्कार केवल बालकों तक ही सिमट के यानी लड़कों तक ही सिमट कर रह गया। फिर प्रव्रज्या संस्कार से यह बौद्ध शिक्षा मानी जाती है, भिक्षुक बनाया, इसमें लगभग भिक्षुक वाली प्रवृत्ति होती है। इसके बाद से ये जो भी बौद्ध भिक्षु होते हैं वो जगह-जगह जाते हैं, वो वहाँ पे जाकर भिक्षाटन करते हैं, शिक्षा अर्जित करते हैं। इस तरीके से प्राचीन काल में शिक्षा मोक्ष प्राप्ति का साधन थी, अर्थात इस लोक की अपेक्षा परलोक को सुधारने पर ज्यादा बल दिया जाता था। इसी तरीके से एक बिस्मिल्लाह संस्कार है, ये मध्यकाल में ये संस्कार आया। तो बिस्मिल्लाह संस्कार से मध्यकाल में शिक्षा का प्रारंभ माना जाता था और यह बच्चे के चार वर्ष चार माह और चार दिन होने पर बिस्मिल्लाह संस्कार प्रारंभ होता था। एक प्रश्न है, प्लेटो ने अपनी सुप्रसिद्ध रचना द रिपब्लिक, पूछा जाता है द रिपब्लिक किसकी रचना है? प्लेटो की। तो इसमें क्या कहा है कि बालक की आयु ज्यों-ज्यों बढ़ती है उसी अनुसार उसके विचारों, उसकी रुचियों, उसकी इच्छाओं और अन्य मानसिक योग्यताओं में अंतर आता है। स्टेटमेंट आपको याद रखना होगा। इसके बाद देख लेते हैं कुछ कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट जो एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो पहला है, मनोविज्ञान काल्पनिक शिक्षा और मनोविज्ञान के सर्वप्रथम व्यवस्थित सिद्धांतों का श्रेय प्लेटो को देते हैं। इसके अलावा रूसो द रिपब्लिक को न्याय शास्त्र का ग्रंथ न मानकर शिक्षा शास्त्र का ग्रंथ मानते हैं। तीसरा पॉइंट है, स्किनर ने शिक्षा मनोविज्ञान का प्रारंभ प्लेटो के शिष्य अरस्तु से माना है। ये सब पॉइंट याद रखिएगा, किसने किसे क्या माना, ये एग्जाम में आपके पूछे गए प्रश्न हैं। इसके बाद से है, वास्तव में शिक्षा में मनोविज्ञान आंदोलन को प्रारंभ करने का श्रेय जीन जेकस रूसो के सिद्धांतों में मिलता है। इसके बाद से अगला प्रश्न है, समाज सामाजिक समझौतावादी, राजनीतिक एवं प्रकृतिवादी विचारक रूसो ने अपनी पुस्तक एमिल पूछा जाता है एमिल किसकी पुस्तक है? रूसो की। तो एमिल में शिक्षा शास्त्रियों का ध्यान बालक की ओर सर्वप्रथम दिलाया था। तो ये भी प्रश्न महत्वपूर्ण है, किसने सर्वप्रथम अपना ध्यान, ये शिक्षा शास्त्रियों का ध्यान बालक की ओर दिलाया? तो रूसो ने अपनी पुस्तक एमिल द्वारा। इसके बाद है 18वीं शताब्दी में पेस्थोलॉजी ने सर्वप्रथम बाल विकास का वैज्ञानिक वितरण किया। अगला प्रश्न है कि जर्मन मनोविज्ञान, मनोवैज्ञानिक फ्रोबेल ने किंडरगार्टन प्रणाली में शिक्षण विधि को खेल विधि पर आधारित बताया। किंडरगार्टन प्रणाली यानी खेल विधि द्वारा बच्चों में, बच्चों को शिक्षित किया जाए, बच्चों को शिक्षित, यूँ कहिए शिक्षा देना। जैसे प्लेवे स्कूल चलते हैं तो जिसमें बच्चों को तमाम खिलौनों और तमाम माध्यमों द्वारा, दृश्य माध्यमों द्वारा बच्चों को शिक्षा दी जाती है। इसके बाद है डार्विन ने 1877 में biographical sketch of an infant पुस्तक का प्रकाशन करवाया। नेक्स्ट है 1907 में मैरिया मॉन्टेसरी ने अपने प्रथम विद्यालय की स्थापना की, जिसका नाम उन्होंने बच्चों का घर रखा। फिर है कि बाल अध्ययन के आंदोलन के जन्मदाता हल द्वारा चाइल्ड स्टडी सोसाइटी और चाइल्ड वेलफेयर सोसाइटी की स्थापना की गई। तो वास्तव में शिक्षा क्या है? मानव व्यवहार का परिशोधन है, या पहले भी देख चुके हैं, education is the modification of behaviour. यहाँ देख लेते हैं शिक्षा और मनोविज्ञान से जुड़ी कुछ महत्वपूर्ण परिभाषाएं देख लेते हैं। तो सह विद्या या विमुक्ते, अर्थात शिक्षा वह है जो मुक्ति दिलाए। यह किसका स्टेटमेंट है? शंकराचार्य का। स्वामी विवेकानंद का स्टेटमेंट महत्वपूर्ण है, मुक्ति की अंतर्निहित पूर्णता को अभिव्यक्त करना शिक्षा है, ये स्वामी विवेकानंद। फिर अरस्तु का एक स्टेटमेंट है, स्वस्थ शरीर में स्वस्थ मस्तिष्क का निर्माण करना ही शिक्षा है। इसके बाद महात्मा गांधी का बड़ा चर्चित ये वक्तव्य है कि शिक्षा से मेरा अभिप्राय बालक तथा मनुष्य के शरीर, मस्तिष्क तथा आत्मा के सर्वांगीण व सर्वोत्तम विकास से है। वाटसन का एक वक्तव्य है कि मनोविज्ञान व्यवहार का विधायन, विधायन यानी पॉजिटिव विज्ञान है। इसके बाद से मनोविज्ञान आचरण एवं व्यवहार का यथार्थ विज्ञान है, ये मैकडूगल का है। फिर क्रो और क्रो का है कि मनोविज्ञान मानव व्यवहार और मानव संबंधों का अध्ययन है। फिर बालक एक ऐसी पुस्तक के समान है जिसे शिक्षक को भली भांति पढ़ना है, तो ये रूसो का स्टेटमेंट है। फिर विकास एक सतत व धीमी प्रक्रिया है, ये स्किनर का है। सभी वक्तव्य अपने आप में महत्वपूर्ण है। फिर वाटसन का ही एक स्टेटमेंट है कि चिंतन अव्यक्त वाणी है। तो दोस्तों आज के इस शिक्षा मनोविज्ञान में मैंने सारे महत्वपूर्ण प्रश्नों पे डिस्कस किया। आइए एक आध टॉपिक देखते हैं। पिछले बार हमने मनोविज्ञान के इस वुडवर्थ के इस स्टेटमेंट की चर्चा की थी, मनोविज्ञान वातावरण से संबंधित व्यक्ति की क्रियाओं का विज्ञान है। तो ये क्रियाएं कौन-कौन सी होती हैं? तो क्रियाएं हैं शारीरिक क्रियाएं, फिर संज्ञानात्मक क्रियाएं और संवेगात्मक क्रियाएं। शारीरिक क्रियाएं जो कि मोटर एक्टिविटीज यानी चलना बोलना, संज्ञानात्मक क्रियाएं कॉग्निटिव एक्टिविटीज जैसे देखना, सुनना, स्मरण करना, विचार करना, और इमोशनल एक्टिविटीज क्या है, यानी संवेगात्मक क्रियाएं, जैसे जो इमोशंस हैं, हंसना, रोना, प्रसन्न होना, दुखी होना, इन सभी की चर्चा हम डिटेल में अगले अगले लेक्चर में, जैसे जैसे हमारे लेक्चर आगे बढ़ेंगे हम करते रहेंगे। एक और टॉपिक देख लेते हैं, बाल मनोविज्ञान और बाल विकास में अंतर। बाल मनोविज्ञान का दायरा बड़ा सीमित होता है, जबकि बाल विकास का दायरा बड़ा व्यापक है। बाल मनोविज्ञान का संबंध केवल मनोविज्ञान से है, यही कारण है कि बाल विकास की अलग से अवधारणा जन्म ली, जबकि मनोविज्ञान के साथ बाल विकास में गृह विज्ञान, शिक्षा शास्त्र और समाज शास्त्र को भी शामिल किया जाता है। बाल विज्ञान मन का अध्ययन है, जबकि बाल विकास मानसिक और शारीरिक दोनों अध्ययन है। ठीक है दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। धन्यवाद दोस्तों।